अस्सलाम वालेकुम BS urdu Ansa artist के चैनल पर आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो पहला lecture था वो Adal shahi daur, ये वही उसका दूसरा पार्ट है। उसमें आपको मैंने तमहीदी पैरा और तारुफ़ और पस मंज़र के बारे में बताया था। अब देखते हैं कि Adal shahi daur की तख्लीकी सरगर्मियाँ। ये मैंने कट कर दिया था जब मैंने याद किया। आप लोगों ने अगर करना है तो मोस्ट welcome. अगर आप लोगों के आप लोगों को भी तवालत कम पसंद है तो फिर छोड़ दीजिएगा। मतलब कि ये जो पॉइंट है इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, तो फिर ये मैंने कट कर दिया था। आगे मैं आपको पढ़ाती हूँ। ये तख्लीकी सरगर्मियाँ इधर तक ये पॉइंट है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये मैं रीड करके नहीं बताऊंगी आपको। अगर आप लोगों ने ये पॉइंट करना है तो कर लीजिएगा, वरना छोड़ दें। आगे हम देखते हैं कि इस Adal shahi daur में तसव्वुफ़ हमें नज़र आता है या नहीं। इसके जो मौज़ूआत थे तो उसमें तसव्वुफ़ बहुत ज़्यादा दिखाई देता था, मतलब कि इसको बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल थी। इब्तदाई दौर की कमोबेश सारी तहरीरें मज़हब व तसव्वुफ़ के मौज़ूआत से ही तअल्लुक़ रखती। आगे चलकर अखलाकी अक़दार ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर लेती हैं। मौज़ूआत में सबसे ज़्यादा ज़ोर व हैरत नाक व मुहय्यर और अकूल अनासर पर है। तख़य्युल की परवाज़ अनहोनी को होनी कर दिखाती है। वजूद का फ़लसफ़ा Bejapuri तसव्वुफ़ का बुनियादी फ़लसफ़ा है। ये तसव्वुफ़ और फ़न अरूज़ थोड़ा थोड़ा कर लीजिएगा कि आपको पता होना चाहिए कि तसव्वुफ़ है या नहीं। वैसे ही आप थोड़ा सा दो लाइनों में ये बयान कर दें तो ज़ुबान बयान ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो मैंने ज़ुबान बयान की थी, ये मैंने छोड़ दिया था। फिर भी आपको बता देती हूँ। शाही दौर में जगत गुरु के ज़माने तक हिंदवी औज़ान का इस्तेमाल ज़्यादा रहता है, लेकिन अब्दल लेकिन अब्दल के इब्राहीम नामा से लेकर फिर पूरे दौर में फ़ारसी औज़ान बहवर छा जाते हैं। असनाफ़ सुख़न में मसनवी सबसे ज़्यादा मकबूल सिनफ़ है। हसन शौकी के यहाँ उभरते हैं जो निज़ाम शाही सल्तनत के ज़वाल के बाद Adal shahi में आ गया था। फ़ारसी असरात के बढ़ने के साथ साथ औरत की तरफ से इज़हार इश्क का हिंदी तरीक़ा कम होता जाता है। हुस्न शौकी की गज़ल के सिर्फ़ एक आध शेर ही में औरत की तरफ से इज़हार जज़्बात किया गया है, लेकिन नुसरत शाही के यहाँ ये इज़हार दोनों तरफ से होता है। अब हम ये पॉइंट जो था ये इम्पोर्टेंट है, तो ये ज़रूरी है आप लोगों ने करना है। ज़ुबान बयान के बारे में देखते हैं। Adal shahi daur में गीत और दोहों <clears throat> का रिवाज भी बाकी रहता है। ये दोहे आपने पंजाबी में पढ़ा होगा कि दोहे क्या है, ये भी एक दरअसल एक गीत ही होते हैं। इब्तदाई दौर में ज़्यादा और बाद में कम होता जाता है। ये गीत दो किस्म के हैं। एक किस्म वो जिसमें एक किस्म वो जिसमें इश्क मोहब्बत के जज्बात का इजहार किया गया है और दूसरी किस्म वो जिसमें मज़हब तसव्वुफ़ को मौजू बनाया गया है। जब ये इतराज़ किया जाता है कि उर्दू ज़ुबान ने अपनी सरज़मीन की तलमीहात, चीज़ों, परिंदों, दरिया, पहाड़ और मनमियात को छोड़कर फ़ारसी ज़बान और तहज़ीब को अपनाया तो लोग तहज़ीबी क़ुव्वत के अमल असर को भूल जाते हैं, जो ज़िंदा तर्ज़ एहसास और तहज़ीब ज़वाल पज़ीर या हिंद तहज़ीब पर डालता है। हर ज़बान चढ़ती हुई तहज़ीबी क़ुव्वतों के साथ चढ़ती और फैलती है। इसी के साथ उर्दू ज़बान अपनी मौजूद शक्ल में एक नई अदबी ज़बान थी, जिसमें मुख्तलिफ़ तहज़ीबी क़ुव्वतों ने खलाकाना अमल किया था। इब्तिदा में ये इधर तक आप कर सकते हैं, ये भी बेस्ट रहेगा अगर आप ये कर लें, अगर तो और ज़्यादा अच्छा होगा अगर आपने ये भी करना है। तो अगर ये छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ सकते हैं कि बात इधर भी इतने पैराग्राफ में भी हमारी मुकम्मल हो जाती है। और फिर यहाँ से भी इम्पोर्टेंट है। इब्तिदा में इसने गुजरात में भी और शुमाल दक्कन में भी खालस हिंदवी असरात को कबूल किया, लेकिन जब आगे बढ़ने का रास्ता नज़र ना आ रहा हो और तख्लीक ज़हन अपने तख्लीक ज़हन अपने ज़कावट रुकावट महसूस इजहार में रुकावट है, ये ज़कावट नहीं, ज़कावट तो कोई लफ्ज़ ही नहीं है। रुकावट महसूस कर रहा हो तो ज़ाहिर है कि वो इस तरफ पड़ेगा जिस तरफ उसे रास्ता नज़र आ रहा हो। इसलिए फ़ारसी असरात फ़ितरी तौर पर उर्दू ज़ुबान में दर आते। इस दौर की ज़ुबान में हमें मुख्तलिफ़ ज़ुबानों की खिचड़ी सी पलती हुई दिखाई देती है, जिसमें मुकामी ज़ुबानों के अलावा खड़ी बोली, बुर्ज भाषा, ये सारी हमारी ज़बानें हैं जो पहले पहल बहुत ही ज़्यादा बोली जाती थी। खड़ी बोली, बुर्ज भाषा, अवधी, सराइकी, पंजाबी, राजस्थानी, संस्कृत और गुजरी वगैरह के असरात एक साथ पक रहे हैं। अरबी, फ़ारसी, कड़की अल्फाज इस खिचड़ी ज़बान में एक हलावत पैदा करके इसे नया रंग दे रहे हैं। अरबी फ़ारसी के लसानी और तहज़ीबी असरात ने ज़बान का ख़मीर उठने और जल्द पक कर तैयार हो जाने के अमल में मदद दी। यह बात भी काबिल तवज्जो है कि इस दौर में क़वायद के असूल मुकर्रर नहीं होते हैं और मुख्तलिफ़ ज़बानों के असूल एक साथ इस्तेमाल में आ रहे हैं। मसलन ये हमें मिसाल देना ज़रूरी है कि हम देखें कैसे जमा बनाने के तरीके बैक वक्त तीन इस्तेमाल हो रहे हैं। अलिफ नून गुन्ना लगाकर भी जमा बनाई जा रही है, जैसे लो की जमा लोगा, गुल की जमा गुल्ला, होज़ की होज़ा, पलक की पलखा वगैरह। वाव और नून गुन्ना, ये पहला तरीका हो गया, ये दूसरा तरीका हो गया। वाव नून गुन्ना लगा कर भी जमा बनाई जा रही है, जैसे मेख मेख की।
मेख की जमा है मेखो, पग की जमा है पगो, जैसे नैन से नैनैन, डंड से डंटन वगैरह। अगर मुज़क्कर मोनस को देखा जाए तो उसूल भी मुकर्रर नहीं, एक ही लिखने वाले के यहाँ एक लफ्ज़ मुज़क्कर आता है और वही अल्फाज दूसरी जगह मोनस आता है। इसी तरह तलफ़्फ़ुज़ का भी कोई मेयार नहीं है। अमला का भी यकसा मेयार मुकर्रर नहीं, मसलन ये अल्फाज अपनी दोनों शक्लों में मिलते हैं। वज़ा नफ़ा, ये वज़ा अलिफ से भी लिखा जा सकता है और वज़ा आइन से, यानी अमला, अगर मैं एक दिन आपको अमला पर भी lecture दूंगी कि रशीद हसन ख़ान जो बहुत ही अच्छे क़वायद अमला के मुसन्निफ़ हैं, उन्होंने अमला पर बहुत ही ज़्यादा लिखा। उनकी किताब से कुछ मटीरियल है तो वो क्वेश्चन मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। नफ़ा तो नफ़ा मतलब दुल्हन और दुल्हन, ये चूल्हा और चूल्हा, ये लफ्ज़ ऐसे हैं कि लोग इसे कोई ऐसे लिखते हैं, लेकिन सही लफ्ज़ ऐसे है। ज़मीर, ज़मीर ज़ुआद से भी है, ये थोड़ा सा सही नहीं लिखा हुआ, ये मैंने किसी से शायद लिखवाया था, तो ये ज़ुआद है, फ़े नहीं है, ज़ुआद है। तो जो ज़ुआद होता है वह लंबूतरा होता है, ना कि गोल। हुक्म, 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 हुक्म भी अगर हम इसे पढ़े तो हुक्म लगता है, लेकिन हुक्म ये लफ्ज़ मतलब बहुत से ऐसे मुसन्निफ़ीन हैं या हमारे शोरा हैं जिन्होंने अल्फाज को अदायगी में ऐसा लिख दिया, लेकिन हुक्म ये हम अब ऐसे लिखते हैं। मशहूर ये सारे वैसे वो सारे अल्फाज हैं। अड़े, डाल, टे, को, रे, दाल, टे लिखा जा रहा है। कहीं कहीं चार अल्फाज लफ्ज़ों से भी लेकर अड़े, डाल, टे को ज़ाहिर किया गया है। इसी तरह का ये सारे मसाले हैं, आप देख लीजिएगा। फिर अस्मा से फ़ेल बनाना कैसे है, चिर चिरतर से मायनी है तस्वीर, इसे चितरना बनाया गया है। हरूफ इल्लत कम कर दिया जाता है, जैसे सुर से सूरज, ऊपर से अपर से ऊपर। मुश्तद मुश्तद हर्फ को मुख़फ़्फ़ इस्तेमाल किया जाता है। अव्वल, छज्जा, गुस्सा, ये गुस्सा है यार, वगैरह। ये आगे आप लोग खुद ही पढ़ लीजिएगा। ये भी मतलब कि ये चार पॉइंट है, अस्मा से फ़ेल बनाना, फिर दूसरा और तीसरा पॉइंट, ये चौथा है फ़ाइल बनाने के लिए हार का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कर्णहार, सर्जनहार, जहनहार वगैरह। अलामत फ़ाइल ने का का इस्तेमाल इस दौर में कम मिलता है, यानी इस दौर में वो लफ्ज़ियात का बताया गया कि कैसे कैसे अल्फाज बताएगी। अभी ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा लंबा है, यानी पेपर में हमें क्वेश्चन आए तो हमने ये नहीं लिखना कि Adal shahi daur कभी भी आपको क्वेश्चन नहीं आएगा।
तो इतना लंबा क्वेश्चन तो अटैम्प्ट करते हुए तो फिर हमारा तीन घंटे तो वैसे ही गुजर गए, अगर आपने मास्टर के पेपर देने हैं, एमए के पेपर देने हैं। तो ये क्वेश्चन दरअसल आपको कभी वो शोरा के बारे में Adal shahi daur का पस मंज़र पूछ सकते हैं, तो आपने टेंशन नहीं लेनी कि ये क्वेश्चन हम कैसे हल करेंगे, इतना बड़ा, ये याद करें, बस जहन में रखें। तो कभी वो ज़ुबान बयान का पूछ सकते हैं, तो हमने उतना ही जवाब देना है जितना उन्होंने पूछा। ये याद रखिएगा, जो भी उन्होंने क्वेश्चन पूछा उसका पस मंज़र ज़रूर बताना है। अगर उन्होंने Adal shahi daur का शोरा पूछे, जो मसनवी जिन लोगों ने लिखी उनका पूछा, तो उससे पहले पस मंज़र का हमने बताना, थोड़ा सा पस मंज़र बता दीजिएगा, फिर अगला अपना क्वेश्चन शुरू करना है। जो अगला पार्ट है इंशाअल्लाह वो भी जल्द आएगा। तो जब तक ये आप लोग तैयार करें और मुझे बताएं कि कितनी समझ आई है, या समझ आई है या नहीं आई, और जिस बात की समझ नहीं आई वो आप लोग पूछ सकते हैं। ये सारे देखें, ये शोरा है, तो फिर शोरा के बारे में बताऊंगी। ये नसर निगार हैं, नसर के हवाले से। फिर Adal shahi daur में जो मसनवी लिखी गई उनके मुसन्निफ़ों के बारे में ये आपको अगले lecture में बताऊंगी। शुक्रिया। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मुझे बताएं कि मेरा lecture कैसा लगा। अगले lecture को आपकी ज़रूरत है आप लोगों को, तो मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि एक वीक के अंदर अंदर मैं अगला lecture भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ।